कुछ लोगों ने ईमेल और कमेंट्स के द्वारा मुझे यह बताया है कि उन्होंने तो फलाने Loan App पे पैसा इन्वेस्ट किया था या फिर फलाने Investment App पे उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया था। वह सारे जितने भी कंपनीज हैं या जितने भी ऐप्स हैं वह ऑलरेडी Google Play पर list हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स थे जिन्होंने इन ऐप का रिव्यू किया था। इसके बाद ही उन्होंने इन ऐप्स पे पैसा इन्वेस्ट किया था। इसके बावजूद वह कंपनी फर्जी निकल गए, तो इसमें क्या किया जाए? तो एक बात मैं आपको यहां पर स्पष्ट कर दूं कि Google Play list पर किसी भी ऐप का list होना इस बात का प्रमाण नहीं है कि वह एक फर्जी ऐप नहीं हो सकता है, बल्कि फर्जी कंपनी के नाम पर ऐप बनाने वाले या फिर घोटाला करने वाले बहुत ही शातिर होते हैं और वह एक बहुत ही परफेक्ट वेबसाइट या फिर इस तरह के ऐप्स को डिजाइन करते हैं और अपने ऐप्स को Google Play list पर list करवाते हैं। इसमें Google Play list भी कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि उनके जो नॉर्म्स हैं उन पर यह ऐप्स बिल्कुल परफेक्ट बैठते हैं। जहां तक बात रही यूट्यूबर्स की, तो अकॉर्डिंग टू मी मुझे नहीं लगता है कि यह सारे यूट्यूबर्स जो हैं वह डायरेक्टली उन कंपनीज के कांटेक्ट में रहते हैं या फिर उन्हें उस कंपनी की हकीकत मालूम होती है। अधिकतर यूट्यूबर्स अपने चैनल को चलाने के लिए इस तरह के ऐप्स को देखते हैं और इनका प्रमोशन करते हैं, तो उन्हें भी इस तरह की बिल्कुल जानकारी नहीं होती है कि जिस ऐप का वो रिव्यू कर रहे हैं वह ऐप किसी फ्रॉड को कमिट करने के उद्देश्य से ही बनाया गया है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि कोई ऐप Google Play list पर लिस्टेड है या किसी यूट्यूबर्स ने उसका रिव्यू कर दिया है, यह कोई गारंटी नहीं है कि वह Investment App या Loan App जो है वह बिल्कुल सही है। अभी जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन और इन ऐप्स की स्थिति हो गई है, मेरा सजेशन यही है कि जब भी आप पैसे इन्वेस्ट करें इन Loan ऐप्स या Investment App के थ्रू, तो बारीकी से आप इन सारे ऐप्स को एनालाइज कर लें और तभी इस पर इन्वेस्ट करें।